हलो अब्रीवर्ण वेल्कम टो पिल्स एस्टेशन चनल फिंट्स आज अम लोग है पर सॉल्ड करेंगे क्लास 10 आले सकवाल की बुक सेगाई निवे एडिशन से आपकी टिगनोमेटरी यूनिट का टी डिशोज अफ कॉंपलिमेंटरी एंगल चेप्टर 12 एक्सराइस 12 के कोश से आप देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भेप डेख सकते हैं कुछ लिंक उपर ऐबयेबल है एट आपस सर्थब्ट आप रहे अपके लिंकस आविल एव वो आप देख सकते आं Okay, so question number 8 हम देखते हैं, यहाँ पर हमें क्या दिया हुआ है? If cos 2a equals to sin a minus 15 degree, where 2a is an acute angle, then find the value of angle a. Means आपको दिया है 2a क्या है? Acute angle है, it means less than 90 degree है 2a की value. Then you have to find out the value of angle a. How you will solve this question? Guys, आपको question दिया है, cos 2a equals to sin a minus 15 degree, right? 2a क्या बोला है आपसे? Acute angle बोला है, right? So, हम इसको क्या लिख सकते हैं cos 2a को? Sin 90 minus 2a guys, लिख सकते हैं आप लोग. Sin 90 minus 2a, लिख सकते हैं की नहीं? कैसे लिख सकते हैं? आपको मालूम है, cos theta किसके इक्वल होता है? Sin 90 minus theta के इक्वल होता है. या फिर कह सकते हैं आप लोग कि Sin 90 minus theta किसके इक्वल होता है? Cos theta के. यह आपने formula already हम लोगों ने starting में read out की थे. इस chapter का जो basic concept है, कि Sin 90 minus theta किसके इक्वल होता है? Cos theta के. It means cos theta भी तो Sin 90 minus theta के इक्वल होगा. So, हमने यहाँ पर क्या किया? इसको हमने theta माल लिया. और हमने क्या लिख लिया? Sin 90 minus 2A. Obviously 2A आपको क्या है? Acute angle है. आपको अल्रडी दिया हुआ है. Given है. That means 90 से छोटा होगा. 90 minus 2A 90 से ओविसले छोटा होगा. कोई फ़र्क नहीं पढ़ता. तो यह इकोल हो जाएगा. Sin A minus 15 degree के. अब हम देखते हैं कि sin से sin cancel हो जाएगा. So, यहाँ से 90 minus 2A किसके इकोल हो जाएगा? A minus 15 degree. तो 2A को right side ले आईए and 15 को left side ले आईए. तो 90 plus 15 equals to A plus 2A. तो 3A equals to कितना हो जाएगा? 105. So, A equals to 105 upon C. ठीके? तो यहाँ से हम दिवाइड करेंगे. 3, 3 is a 9. 3, 5 is a 15. So, A equals to आगया आपका 35 degree. Right? And आप check भी कर सकते हैं. 2A आपको acute angle बोला था. Angle A के value कितनी है? 35 degree है. So, 2A कितना हो जाएगा? 2 into 35. That means 70 degree. Which is less than 90 degree. Right? So, यह आपका acute angle है, यह आपको दिया था. तो यहाँ से हमारा प्रूफ भी हो जाता है कि आपका answer क्या है? Right है. So, इस तरीके से यह आपको question number 8 completely solve हो जाता है. I hope यह आपको अच्छे समझ आ गया होगा. यह आपको करके नहीं दिखाना है. यह इस तरीके से हम लोगों को question करना है. सिर्फ एक चोटर सा step को में change करना है. कि cos theta हम 2a को theta मानकर से sin 91 in theta की form में convert कर लेना है. Obviously, हम लोग कर सकते हैं. क्योंकि 2a आपका acute angle है 90 degree से less than है आपका. तो यह भी तो statement वही शो करता है. Right? So, आईए next question, question number 9, solve कर लेते हैं. Now, friends, question number 9, if sec 4a equals to cosec a minus 40, 15 degree, where 4a is acute, then find angle a. So, यहाँ पर भी आपको question समझ आ गया होगा. Same question number, आपका 8 कित्रे दिया हुआ है, given है. But, यहाँ पर आपको क्या बोला है कि 4a आपका acute angle है, then find the value of angle a. Angle a की value find out करनी है. It means, sec 5 term में एक function होता है, जो कि हमने starting में ही read out किया था. That, sec theta किसके equal आपने read out किया था? Cosec 90 minus theta. या फिर आप कहाँ सकते हैं, कि cosec 90 minus theta आपने study किया था, किसके equal होता है? Sec theta के equal होता है, यही हमने read किया था. So, guys, यहाँ पर हम देख रहे हैं कि हमें function क्या दिया हुआ है? Sec 4a equals to cosec a minus 15 degree. यही आपको function दिया हुआ है. So, हम 4a को theta माल लेते हैं. That means sec theta, तो हम इसे cosec 90 minus theta के form में लिख सकते हैं, न? So, हम यहाँ पर इसको लिख देते हैं, cosec 90 minus 4a. Obviously, 4a acute angle है, that means less than 90 degree से, तो यह statement तो अल्डर ही शो करता है कि 90 से less than ही होगा. So, equals to cosec a minus 15 degree. Right? So, अब हम देखते हैं कि cosec से आपका cosec cancel. So, 90 degree minus 4a equals to a minus 15 degree. So, a वाले term को excite लिया है, constant value को excite लिया है. So, 90 plus 15 equals to, आपका हो जाएगा, a plus 4a. Right? So, a plus 4a कितना हो जाएगा? 5a equals to 105. Right? So, a equals to 105 upon 5. That means 5 to the 10th, 5 is the 5. So, a की value आपकी आजाती है, 21 degree. Right? So, हमारे a की value क्या आगई गई गाई? 21 degree आगई. और आपका बोला है, 4a acute angle है. Cross check करके भी देख सकते हैं, 2a equals to, किसके equal हो जाएगा? Sorry, 4a किसके equal हो जाएगा? आपका 4 into 21, 4 बोला है 4, 4 to the 8. 84 degree आपका 4a का value आगी, that is less than 90 degree. That means, this is angle, this is acute angle. Right? So, clear हो गया, कि आपकी जो value है 4a, वो 90 degree से less than है. So, आपका answer भी correct है. Right, guys? So, अगर आपका यह value है 90 degree से above हो जाती, तो it means, आपका answer क्या होता? Wrong होता. So, यहाँ से आपका yes statement भी clear हो गया. कि angle 4a क्या है, आपका acute angle है, less than 90 degree value है. And a की value आपने find out कर ली. Clear? So, इस तरीकी से question number 8 and 9 आपका completely solve हो जाता है. So, I hope आपको समझ आगया होगा. And अगर आपने अभी तक वीडियो लाइक नहीं किया है, comment नहीं किया है, So, जोली से वीडियो लाइक कीजिए and comment कीजिए, यह समय मुझे समझ आ गया. And guys, अपने सभी friends को जादा से यदा share कीजिए, जिससे उनके लिए भी helpful हो. And channel पर नहीं हो, तो channel को subscribe करके, bell icon पर all press कर दीजेगा. सभी solutions आपको मिलते रहेंगे. Community channel पर जो आपके daily के questions रहें, guys, उनका answer देना मत भूलिएगा. वो आपके लिए chapter wise बहुत ज़दा helpful है. So, मिलते हैं next video में. Bye, take care.